Hello everyone, welcome to Meha's wonderful garden. आज का मेरा प्लांट है अडेनियम का प्लांट। बारिश लगभग बंद हो चुकी है, अब बहुत ही अच्छा मौसम है अपने अडेनियम पर कुछ काम कर लेने का, जैसे कि प्रूनिंग। अगर आपकी ब्रांच बहुत ही ज़्यादा लंबी लंबी सी हो गई है या किसी प्लांट में एक ही ब्रांच है या दो ब्रांच है तो उनको आप डिवाइड कर सकते हैं। ये मौसम बहुत ही अच्छा है, मतलब मौसम बहुत ही ज़्यादा गर्म भी नहीं है और बहुत ही ज़्यादा ठंडा भी नहीं है। अडेनियम क्या और भी प्लांट्स हैं जो इस मौसम में बहुत ही तेज़ी से ग्रो करते हैं, तो ये मौसम बहुत ही अच्छा है प्लांट को प्रून करने का, क्योंकि अगर इस मौसम में करेंगे तो उसकी जो फुटाव है, नई ब्रांच की जो फुटाव है वो बहुत ही जल्दी निकलेंगी। अडेनियम की प्रूनिंग के बाद कौन सा fertilizer देना है? अडेनियम क्या कोई भी जब प्लांट की आप प्रूनिंग करते हैं तो fertilizer देना ज़रूरी हो जाता है। fertilizer देते हैं तभी जो नए फुटाव हैं वो तेज़ी से बढ़ पाते हैं, तेज़ी से उनका विकास हो पाता है। तो कौन सा मैं देती हूँ, उसके पहले जो मैंने fertilizer का वीडियो डाला था उसमें प्रूनिंग के बारे में नहीं बताया था। वो प्रूनिंग को लेकर fertilizer नहीं था, वो सिर्फ फ्लावरिंग और प्लांट अच्छा सा ग्रो कर सके उसके लिए fertilizer था। आज जो मैं fertilizer बताऊंगी वो प्रूनिंग के बाद अगर देते हैं तो जो नई ग्रोथ है वो बहुत ही तेज़ी से ग्रो करेगी। तो प्रूनिंग के कुछ अपने नियम हैं।
पहले इतना तो आप जानते ही होंगे, अगर आपने अडेनियम लगा रखा है कि ये एक फुल सनलाइट का प्लांट है, इसको बिल्कुल भी शेड में नहीं रखना है और ख़ासकर अगर इसकी ब्रांचेस आपने कट करी हैं तब तो शेड में बिल्कुल भी नहीं रखना है, क्योंकि अगर शेड में चला जाएगा और एक दो बूंद भी इसके ऊपर पानी पड़ा तो ज़रूर फंगस लग जाएगी। फिर नई ब्रांच उस पर से नया फुटाव जो भी आएगा वो हेल्दी नहीं होगा, बहुत ही जल्दी फंगस पकड़ लेगा। दूसरा, आप ये ब्रांच देख रहे हैं, इससे मैंने कट किया है तो इससे 3 ब्रांचेस निकल के आई हैं। 3 ब्रांचेस इसलिए निकल के आई हैं क्योंकि ये ब्रांच जहाँ से मैंने कट किया है वो ब्रांच मोटी है। जबकि आप दूसरा प्लांट देखिए, जैसे कि ये प्लांट है, यहाँ पर मैंने कट किया, 2 ब्रांच निकल के आई हैं, लेकिन एक ही हेल्दी है, दूसरी भी ब्रांच निकली है लेकिन ये आगे बढ़ेगी नहीं, ये यहीं से सूख जाएगी, बढ़ेगी सिर्फ यही ब्रांच। तो इससे मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो भी ब्रांच की आप प्रूनिंग करने जा रहे हैं वो ब्रांच अच्छी खासी मैच्योर होनी चाहिए, बहुत पतली नहीं होनी चाहिए। अब इस वाले भी ब्रांच की मैं करूँगी, लेकिन देख रहे हैं कितनी मोटी ब्रांच है, तो इससे मैं कट करूँगी। जैसे कि ये ब्रांच है तो इसका भी मुझे कट करना है। लंबी लंबी सी ये एक ही ब्रांच है और इस पर काफ़ी दिन से फूल आ रहे थे, कलियां आ रही थी, तो मैंने इसको कट नहीं किया। अब मैं इसकी प्रूनिंग करूँगी। दूसरा, प्रूनिंग करते समय अगर आपका ग्राफ्टेड प्लांट है, जैसे कि यहाँ से ग्राफ्ट किया गया, तो यहाँ से आपको काफ़ी दूरी पर कट करना है। जैसे कि यहाँ से मैं कट करूँगी, इतनी दूरी मैं छोड़ के ग्राफ्टेड पोर्शन का छोड़ के वहाँ से कट करूँगी। और दूसरा, अगर आपका नॉन ग्राफ्टेड प्लांट है, छोटा पौधा है, तो आप देख लें कि आपकी जो सीडलिंग है वो मैच्योर होनी चाहिए, कम से कम 1-1.5 साल पुरानी सीडलिंग होनी चाहिए, तभी आप ऊपर से कट करें। हाँ, अगर 1-1.5 साल पुरानी है भी लेकिन वो फिर भी मैच्योर नहीं है, बहुत ही अनहेल्दी सीडलिंग है, तब भी आप उसके ऊपर प्रूनिंग ना करें, क्योंकि प्रूनिंग करने के बाद जो नई ग्रोथ होगी वो ज़्यादा मैच्योर नहीं होगी, बहुत ही पतली पतली सी होगी और उस पर जो फूल निकलेंगे वो एक ही दो निकलेंगे। तो इसलिए इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। अब मैं इसकी प्रूनिंग कर लेती हूँ, यहाँ से मैं कट करती हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ब्लेड का लिया है और ये नया ब्लेड है। आप प्रूनर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो अच्छे से स्टरलाइज़ होना चाहिए। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो जो हैंड सैनिटाइज़र होता है उसका ही यूज़ कर लीजिए, लेकिन जिससे भी आप प्रून कर रहे हैं वो अच्छे से सैनिटाइज़ होना चाहिए। तो देखिए ये मैंने कट कर लिया है यहाँ से। अब इसमें से देखिए पानी सा निकल रहा है, तो तुरंत हम इसके ऊपर फंगीसाइड ज़रूर लगा देंगे। फंगीसाइड है, अगर आपके पास ये नहीं है तो जो नेल पॉलिश होती है उससे इसका सील देंगे। फिर इसी के साथ साथ मैं दूसरे भी प्लांट्स आपको दिखा रही हूँ। मैं अब ये देखिए, ये लंबा लंबा सा प्लांट है, यहाँ से ग्राफ्ट किया गया है और देखिए इसकी ब्रांच कितनी मोटी है। तो अब यहाँ से मैं इसको कट कर रही हूँ। जहाँ से ग्राफ्टिंग पोर्शन है वहाँ से कम से कम आप एक बित छोड़ के ही उसको प्रून करिए। तो अब देखिए ये जो पतली सी ब्रांच मैंने पहले प्रूनिंग करी थी, तो इसको फिर से मैं प्रून कर रही हूँ, क्योंकि एक ही इसमें ब्रांच निकली, पहले भी एक ही थी तो उससे कोई फ़ायदा तो हुआ नहीं है। तो हम फिर से इसको प्रून करेंगे और लगभग 15 दिन में इस पर फिर से फुटाव आ जाएगा। ज़्यादा दिन नहीं लगते हैं, अगर मौसम अच्छा है तो 15 दिन तो मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया, 7-8 दिन में ही नए नए फुटाव आ जाते हैं। हाँ, अगर मौसम थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन है तो थोड़ा टाइम लगता है। जैसे ये मौसम चल रहा है, दिन में बहुत ही ज़्यादा धूप अच्छी निकल रही है, तो इस मौसम में फुटाव बहुत ही जल्दी निकलता है। तो इसको मैं कट कर लूँगी और फिर से फंगीसाइड हम लगा देंगे। और फिर ये जो ब्रांचेस कट करने के बाद निकली हैं, इनका आप 2-3 दिन तो शेड में रखिए, फिर उसको कटिंग भी आप लगा सकते हैं।
रेत या बालू का यूज़ करिएगा और शेड में रखिएगा। बहुत ही जल्दी इसकी कटिंग भी लग जाती है। अब बात कर लेते हैं इनके fertilizer की। तो देखिए अभी तो ऊपर जितना मैंने कटिंग करी है और भी 2-3 प्लांट तो आपके सामने ही कट किए हैं और भी प्लांट्स कट किए हैं। तो ऊपर की टिप तो गीली है जिसको मैंने प्रून किया है और मैं इस पर स्प्रे ही करूँगी। तो मैं स्प्रे इस चीज़ का करती हूँ, ये है बायोविटा का सीवीड। सीवीड में ह्यूमिक एसिड होता है और सारे इसमें ऐसे एंजाइम पाए जाते हैं जो प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होते हैं। कई कमेंट्स आए हैं पिछले वाले वीडियो में कि मेरे फ्लावर पूरी तरह से नहीं खिल रहे हैं, तो अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम है तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। प्लांट की आपने प्रूनिंग की है या प्लांट अच्छे से ग्रोथ नहीं कर रहा है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके प्रयोग से प्लांट की रूट बहुत ही अच्छे से फास्ट ग्रोथ करती है, प्लांट बहुत ही अच्छे से हेल्दी रूप से आगे बढ़ता है, ग्रोथ उसमें होती है। तो लेना कितना है, मैंने देखिए लगभग 3 लीटर पानी में सिर्फ इतना सा लेना है। ये लगभग ये जो इसके ऊपर ढक्कन दिया ही होता है, तो इसका मैंने आधा लिया है और 3 लीटर पानी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी को प्लांट की मिट्टी में भी डालना है, लेकिन मिट्टी अच्छे से सूखी हो तभी डालिएगा। साथ ही साथ प्लांट पर आप स्प्रे भी कर सकते हैं, लेकिन जहाँ से कट किया है वो थोड़ा सा ड्राई हो जाए वहाँ पर आप स्प्रे मत करिएगा। नीचे साइड में आप और जगह इसका स्प्रे करना है। तो ये सब चीज़ें करिए और जब भी स्प्रे करें तो शाम के टाइम स्प्रे करिए या सुबह लगभग 6, 6:30 बजे स्प्रे करिएगा जब सन ना निकला हो। तो इस टाइम आप स्प्रे करें और पानी मिट्टी में भी डालें, बहुत ही जल्दी नई ग्रोथ आएगी प्लांट में। तो ये सब चीज़ें अपने प्लांट पर करिए। जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होंगी उतने ज़्यादा ही आपको फ्लावर मिलेंगे। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिए प्रूनिंग करते समय। उम्मीद करती हूँ जो मैंने आपको बताए हैं, जो टिप्स आपको दिए हैं उस पर ध्यान देंगे। लेकिन अगर इससे रिलेटेड कोई और भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर दूंगी। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के गुड बाय।